ओम श्री परमात्मने नमहा ओम श्री गुर्वे नमहा अत्थ चत्वदशो ध्यायः श्लोक नमबर 11 इश्लोक है सर्वद्वारे शुदेह स्मिन प्रकाश उपजायते ज्यानम यदा तदा विद्याद वीवरिधम सत्वमित्यूत वीवरिधम सत्वमित्यूत इसमें जो पहले लिखा हुआ है देहिस्मिन इसमें देहि एक ही मात्रा के बाद एस साइलेंट है और आधस आएगा देहिस्मिन देहे प्लस असमिन असमिन का मतलब इस देहे का मतलब मनुश्य शरीर देहिस्मिन यह ध्यान रखना है देहे सीमन नहीं बोलना देहिस्मिन एके बाद आधस और उसके बाद कहा है थर्ड पार जो है ज्यानम यदा तदा विद्याद विद्याद, यहां पर द आधा है और उसके पैर में व पूरा है, विद्याद, आधे द तक हमारा थर्ट पार्ट है, और उसके बाद वीवरिधम, यहां से फोर्ट पार्ट स्टार्ट होता है, वीवरिधम, सत्व मित्यूत, सत्व मित्यूत, सत्वम प्लस इती प्लस उत्व, सत्वम सत्व गुन, इती यह, और उत्व का मतलब और, यह जो पीछे दिया हुआ है, विद्याद समझना चाहिए, जानना चाहिए, तो यहां पर कहा है, इस श्लोक में जब दो गुनों को दबा कर एक गुन आगे बढ़ता है, तो उस बढ़े हुए गुन के लक्षन क्या है, यह बताया दिया है, यहां कहा है, यदा, थर्ड पार्ट में दिया हुआ है, ग्यानम के बाद यदा, यदा, जब अस्मिन देहे, इस मनुष्य शिरीर में सर्व द्वारेशू सभी द्वारों में अर्थात, ज्यान इंद्रियां, कर्म इंद्रियां और अंतहर करण में, प्रकाशह, उत, उत सबसे लास्ट में आया हुए, सत्व में त्यूत, प्रकाशह, प्रकाश, उत, और ग्यानम उपजायते, थर्ड पार्ट में पहला वर्ड है ग्यानम, उपजायते, सेकिन पार्ट में, ग्यान का मतलब विवेक, उपजायते, प्रगत हो जाता है, यदा अस्मिन देहे, जब इस मनुष्य शरीर में, सर्व द्वारेशु, सभी द्वारों में, अर्थात इंद्रियों में, और अंत्हकरण में, ग्यानम, प्रकाश उथ जञानम, प्रकाश और ग्यान उपजायते, प्रगत हो जाता है, तदा, थर्ट पार्ट में कहा है, तदा ITI vidyad, सत्व मित्य उतै जहां, सत्वम प्लस इती, तदा उसमें ITI vidyad, जब हम इसकी संथी करेंगे, तो विद्यात वर्ड बनेगा दिल की बज़े तदा इती विद्यात तब यह समझना चाहिए सत्वम वीवरिध्धम की सत्वगून बढ़ा हुआ है जब इस मुश्य शरीर में सभी द्वारों में प्रकाश और ज्ञान प्रगट हो जाता है तब यह समझना चाहिए कि सत्वगून बढ़ा हुआ है और आगे कहा है कि जिस समय रजोगून और तमोगून की वृत्तियां दब जाती है तब सत्वगून बढ़ता है और उस समय संपूरण इंद्रियां जिन्हें बाहिया करन कहते हैं और अंतहकरन मन बुद्धिची तहंकार ज्यान इंद्रियां और करम में इंद्रियां बाहिया करन है और अंतहकरन मन बुद्धिची तहंकार इन में स्वच्चता और निर्मलता प्रगट हो जाती है जैसे सूर्य के प्रकाश में सभी वस्तुवें हमें साफ साफ दिखती हैं ऐसे ही ये स्वाच बाहिया करन अर्थात इंद्रिया और अंतह करन से मन मुद्धिजित हंकार इसे शबद आधी पांचों विश्व का ग्यान जो है वो ठीख ठीक होता है आंख का विश्य अगर रूप है तो इन सां देखता अगर सब्धुवर्बरा हुआ है कि मुझे क्या देखना चाहिए मेरे लिए क्या ठीक है कान विश्य शब्द है मेरे सुनने के लिए क्या अच् है इसी प्रकार से जी भा के लिए कि मेरे लिए क्या ठीक रहेगा मेरे शरीर के मताबिक और त्वचा के लिए स्पर्श और नासिका के लिये घ्रान यह विश्यों का ग्यान जो है ठीक-ठीक होने लगता है और मन से प्रतियक विश्य का चिंतन वो बिल्कुल ठीक होने लगता है और जब हमारी इंद्रियों में और अंतहकरण में स्वाच्छता और निर्मलता आ जाती है तब हमें साथ असाथ कर्तव्य अकर्तव्य लाब हानी हीत अहित इन चीजों का ज्यान जो है वो पूरी तरह से हो जा गता है और ये जो बाहिया करण अर्थात इंद्रियों और अंतहकरण ये मद मुधि, मन गुधि, चीत हंकार इनमें स्वाच्छता, निर्मलता और ये विवेक शक्ती अर्थात ज्यान प्रगत होने का अफसर जो है केवल मनुश्य शरीर में ही है और रजोगुन और तमोगुन तो अन्य शरीरों में भी बढ़ते हैं पर सत्वगुन केवल मनुश्य शरीरों में ही बढ़ता है अन्य किसी शरीरों में नहीं बढ़ता है इसलिए मनुश्य को चाहिए कि वह है रजोगुन और तमोगुन पर विजय प्राप्ते करके सत्वगुन से भी उन्चा उठे इसी में हमारे जीवन की सार्थ हता है और भगवान ने गृपा करके मनुश्य शरीर दे कर इन तीनों गुणों पर विजय पाने का अफसर, अधिकार और योग्यता या सवतंतरता मनुश्य को दी है और फिर कहा है इंद्रियों और अंतह करण में स्वच्छता और विवेख शक्ती आने पर साधक को ये जानना चाहिए कि मेरी इस समय सत्वगुन की विप्पियां बढ़ी हुई है और उस समय साधक किसी प्रकार का अभी मान ना करे क्योंकि थोड़ा सा ग्यान अगर प्राप्त हो जाता है इंसाम सोचता है न जाने मैंने क्या कुछ पा लिया है ऐसा अभी मान ना आ जाए और फिर कहा है कि ये जो तीनों गुनों की वृत्यों का पैदा होना और बढ़ना और एक गुन की परधानता होने पर दो गुनों का धब जाना ये परिवर्तन केवल गुनों में ही होते हैं सवरूप में कोई परिवर्तन नहीं होता अर्थात आत्मा में कोई परिवर्तन नहीं होता इस बात को मनुश्य शरीर में ही ठीक तरह से समझा जा सकता है प्रन्तु मनुश्य भगवान के दिये हुए इस विवेक को महत्व ना देकर गुणू के साथ अपना संबंथ जोड लेता है और यह कहता है कि मैं सात्विक अपने आपको सात्विक राजस और तामस मानने लगता है और मनुश्य को अपने को ऐसा ना समझ कर सर्वता निर्विकार और अपरिवर्तन शील माने क्योंकि आत्मा में कोई भी परिवर्तन नहीं होता तीनों गुणों की वृतियां बंती और भीगड़ती रहती है इन यह जो स्वयम है परिवर्तन रहित है आत्मा में कोई परिवर्तन नहीं है और इन सब वृतियों को देखने वाला आत्मा है यदि स्वयम भी अर्थात आत्मा भी बदलने वाला होता तो इन वृतियों के बनने और बिगड़ने को कौन देखता अर्थात परिवर्तन शील को परिवर्तन रहित ही देख सकता है अर्थात यहां कहा है परिवर्तन शील संसार के सारी वस्तमे ये शरीर और परिवर्तन रहित आत्मा पर्मात्मा और फिर कहा है कि जब सात्विक वृत्यों के बढ़ने से इंद्रियों और अन्तह करण में स्वच्छता और निर्मलता आ जाती है फिर विवेक जाकरित हो जाता है संसार से राग खत्म हो जाता है संसार से वेराग्य हो जाता है हमारे अंदर की अशांती मिटकर शांती आ जाती है लोब के स्थान पर उदारता आ जाती है और हमारी परतिय काम इंसान निश काम भावसे करने लगता है और वो नए नए कर्मों का अरम्भ नहीं करता और मन में पदार्थू और भोगों की अवश्यक्ता पैदा नहीं होती केवल निर्वाह के लिए ही दृष्टी रहती है और पर्ठीक कार्या इंसान साधानी पूर्वक सुचार्य रूप से करने लगता है फिर कोई भी कार्या करता है उसमें भूल नहीं होती और साथ और साथ करतव्य अकरतव्य यह सब कुछ सुपष्ट दैपतल लगने लगता है जब साथविक वृत्तियां बढ़ी होई हो और जब साथविक वृत्ति बढ़ी होई हो इंसान को अपना ध्यान, साधक को विशेश रूप से ध्यान भजन आदी में लगना चाहिए और ये थोड़े से समय से, मतलब कि थोड़े समय में ध्यान करके ही इंसान बहुत सा लाभ प्राक्त कर लेता है। शिरिक्रिष्न, अर्पणं, अस्तु.